खबर मध्य प्रदेश की है, जहां संक्रमण की दूसरी लहर के काबू में आने के बाद अब कोरोना के नए डेल्टा प्लस वेरिएंट का पहला मामला मिलने से चिंता बढ़ गया है। भोपाल में बरखेड़ा पठानी निवासी एक चौंसठ साल की महिला में यह वेरिएंट मिला है। कुछ दिन पहले महिला का सैंपल जांच कराने के लिए भेजा गया था। हालांकि अब महिला की रिपोर्ट निगेटिव है और वह अपने घर पर है। देश में कोरोना की दूसरी लहर के लिए कोरोना के डेल्टा वेरिएंट को जिम्मेदार माना जाता है। यह पहली बार भारत में ही पाया गया। इस वेरिएंट का बदला स्वरूप डेल्टा प्लस है। इससे पहले देश में डेल्टा प्लस वेरिएंट के छह मामले मिल चुके हैं। हालांकि गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल से इस महीने पंद्रह सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे, जिनमें सीक्वेंसिंग में महिला के सैंपल में डेल्टा प्लस वेरिएंट मिला है। साथ ही रिपोर्ट में डेल्टा और अन्य वेरिएंट भी मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन की तरफ से महिला की कॉन्टैक्ट हिस्ट्री निकाली गई है, जिसमें 20 लोगों की पहचान की गई है, जिनकी जांच की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का कहना है कि रिपोर्ट फाइनल होने के बाद ही कुछ कह पाएंगे। फिलहाल इस मामले में अधिकारी नया वेरिएंट मिलने की बात कबूल रहे हैं, लेकिन अभी आधिकारिक रूप से भी कुछ कहा नहीं जा सका है। जिस महिला में डेल्टा प्लस वेरिएंट की पुष्टि हुई है, अब वह ठीक है।